स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PRIMARY K PANKH में। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे एक वचन से बहुवचन बनाने के नियम। एक वचन से बहुवचन बनाते समय अगर हम कुछ विशेष बातों को ध्यान रखें तो बहुत आसानी से एक वचन का बहुवचन कर सकते हैं। आज हम जानने वाले हैं आकारांत पुल्लिंग संज्ञा में क्या करने से उसे बहुवचन में हम बदल सकते हैं। यदि आकारांत पुल्लिंग संज्ञा हो तो उसमें आ की जगह ए की मात्रा लगाकर हम बहुवचन बना सकते हैं। यानी इसमें एक वचन से बहुवचन बनाने के लिए केवल आ की जगह पर ए की मात्रा लगानी है, एक वचन से बहुवचन बन जाएगा। जैसे लड़का, लड़का में क में आ की मात्रा लगी हुई है तो इसका बहुवचन बनाने के लिए आ की मात्रा हटा देंगे और क में ए की मात्रा लगा देंगे तो लड़का का बहुवचन होगा लड़के। ठीक इसी तरह से अगला शब्द है कुत्ता। कुत्ता में त में आ की मात्रा लगी हुई है तो हम आ की मात्रा हटा देंगे और त में ए की मात्रा लगा देंगे। कुत्ता का बहुवचन होगा कुत्ते। ठीक इसी प्रकार से आइए जानते हैं कुछ आकारांत शब्दों को जिनका बहुवचन बनाने के लिए आ को हटाकर ए की मात्रा लगा देने से आसानी से बहुवचन बन जाते हैं। घोड़ा, घोड़ा का बहुवचन होगा घोड़े। गधा, गधा का बहुवचन होगा गधे। पंखा, पंखा का बहुवचन होगा पंखे। पहिया, पहिया का बहुवचन होगा पहिए। कपड़ा, कपड़ा का बहुवचन होगा कपड़े। छाता, छाता का बहुवचन होगा छाते। रास्ता, रास्ता का बहुवचन होगा रास्ते। बच्चा, बच्चा का बहुवचन होगा बच्चे। तारा, तारा का बहुवचन होगा तारे। कमरा, कमरा का बहुवचन होगा कमरे। आईना, आईना का बहुवचन होगा आईने। भैंसा, भैंसा का बहुवचन होगा भैंसे। बकरा, बकरा का बहुवचन होगा बकरे। और अंतिम है बछड़ा, बछड़ा का बहुवचन होगा बछड़े।
तो इसी तरह से यदि आप किसी आकारांत पुल्लिंग संज्ञा को देखते हैं तो उस आकारांत पुल्लिंग संज्ञा को आप बहुवचन बनाने के लिए आ को हटाकर ए की मात्रा जोड़ सकते हैं, आपका बहुवचन तैयार हो जाएगा। तो देखते हैं आप कितने अन्य शब्दों को देखकर उनका बहुवचन बनाकर कमेंट बॉक्स में लिखते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के इंटरेस्टिंग जानकारियों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।